नमस्कार बच्चों, आज की हिंदी व्याकरण की कक्षा में आपका पुनः स्वागत है। पूर्व की कक्षा में आपने पाठ एक, दो व तीन पढ़ा था। आज हम पाठ चार पढ़ेंगे। पाठ चार को पृष्ठ संख्या बारह से सोलह में दिया गया है। बच्चों, पाठ एक गीत पढ़ा है आपने, जिसमें पर्यावरण से संबंधित एक गीत दिया गया है, जिसमें हमें ढेरों सीख दी गई हैं, जो हमें अपने जीवन में आत्मसात करना है। पाठ दो, बूझो तो जानो में कुछ पहेलियाँ दी गई हैं, जिन्हें आपने याद करके समझा था। इसी पाठ में कुछ और कार्य दिए गए थे। जो शब्द चित्र से मेल नहीं खाता, उस पर क्रॉस का चिन्ह लगाना था, जो आपने भली भांति किया था। अगला पाठ भाषा व व्याकरण, भाषा व्याकरण व लिपि आपने बहुत अच्छे से समझ लिया था। आज हम पाठ चार वर्ण व मात्राएँ पढ़ेंगे। बच्चों, वर्ण को अंग्रेजी में अल्फ़ाबेट एवं मात्राओं को वॉवेल साइंस कहते हैं। आइए नीचे कुछ वर्ण दिए गए हैं जिन्हें हमें समझना है। अमर घर आया। अमर जोड़ घर जोड़ आया। अ जोड़ म जोड़ र, अमर, कॉमा घ जोड़ र, घर, कॉमा आ जोड़ या, आया। बच्चों, अब यहाँ पर समझने के लिए दिया गया है। अमर घर आया, यह एक वाक्य है। इसमें तीन शब्द हैं। ये शब्द इसके खंड हैं। अमर, घर और आया। इन शब्दों के पुनः खंड हो सकते हैं, जैसे अ जोड़ म जोड़ र, घ जोड़ र, आ जोड़ या। किंतु अ जोड़ म जोड़ र, इनके और खंड नहीं हो सकते।
तो बच्चों, वर्ण वह ध्वनि है जिसके खंड नहीं हो सकते। बच्चों, शब्दों को आप वर्णों में तोड़ सकते हैं, परंतु वर्णों वर्णों को और तोड़ा नहीं जा सकता। वर्णों के समूह को वर्णमाला कहते हैं। अब आइए हम वर्ण के भेद समझते हैं। वर्ण के दो भेद हैं। पहला स्वर वर्ण व दूसरा व्यंजन वर्ण। स्वर वर्ण में अ, आ, इ, ई, उ ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ और औ आते हैं। व्यंजन वर्ण में क, ख, ग, ड़, घ, ण, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, ड़, ढ़, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, तालव्य श, मूर्धन्य स, दंत्य स, ह और संयुक्त संयुक्ताक्षर क्ष, त्र और ज्ञ। बच्चों, कक्षा तीन में आपने संयुक्ताक्षर के बारे में नहीं पढ़ा था, परंतु कक्षा चार में आने के बाद आपको इन अक्षरों के बारे में जानना आवश्यक है। बच्चों, कुछ विशेष ध्वनियाँ भी होती हैं जिन्हें अयोगवाह कहते हैं। अयोगवाह में अनुस्वार व विसर्ग ध्वनियाँ आती हैं। अनुस्वार को किसी भी वर्ण के ऊपर बिंदी के द्वारा प्रकट किया जाता है, जैसे अंश, संसार, विसर्ग। इसे दो बिंदुओं द्वारा प्रकट किया जाता है और इन दो बिंदुओं को शब्दों के अंत में लगाया जाता है, जैसे प्रातः, अतः आदि। बच्चों, स्वर जिन्हें बिना किसी वर्ण की सहायता के बोला जाता है उन्हें स्वर कहते हैं, जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ आदि।
व्यंजन, जिन्हें स्वर, स्वरों की सहायता से बोला जाता है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। जैसे क, ख, ग, घ आदि। संयुक्ताक्षर, ये दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं, जैसे क्ष, त्र और ज्ञ। बच्चों, आगे की कक्षाओं में आप इनके बारे में भी जानेंगे। मात्राएँ, यानी वॉवेल साइंस। ऊन, ओखली, एड़ी, ईख। यहाँ स्वरों का प्रयोग स्वतंत्र रूप से हुआ है। ताला, कमला, नदी, नानी। यहाँ स्वरों का प्रयोग मात्रा रूप में हुआ है। क, ख, ग, घ। बच्चों, ऊन, ओखली, एड़ी व ईख में स्वरों का प्रयोग स्वतंत्र रूप से हुआ है, अर्थात उ, ओ, ए और ई ये स्वर वर्ण हैं जिन्हें मिलाकर इन शब्दों को बनाया गया है। आगे ताला, कमला, नदी और नानी, इन शब्दों में स्वरों का प्रयोग मात्रा के रूप में हुआ है, यानी जो स्वर वर्ण होते हैं वो मात्रा के रूप में भी प्रयोग होते हैं और स्वतंत्र रूप में भी प्रयोग होते हैं। बच्चों, आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, आगे हम विस्तार से इसका अर्थ व इसको प्रयोग करने के तरीके पढ़ेंगे। बच्चों, जैसे क, ख, ग, घ, इसमें ये व्यंजन है। बच्चों, व्यंजन में भी स्वर वर्ण मिलाकर वर्ण बनते हैं। जैसे क, इसमें हलंत लगा है, जोड़ अ। हलंत के साथ जो क है उसमें यदि स्वर वर्ण को जोड़ा जाता है तो उसे हम क कहते हैं। यदि क में हलंत लगा है, इसका अर्थ है कि उस वर्ण में स्वर नहीं है। क, क। इसी प्रकार ख, ग और घ भी बताए गए हैं। बिना स्वर के व्यंजन को नीचे हलंत या तिरछी पड़ी रेखा लगाकर लिखा जाता है। व्यंजन के साथ मात्राएँ जोड़ने से शब्द बनते हैं।
बच्चों, अगली कक्षा में हम मात्राओं में अर्थात मात्रा के रूप में स्वरों का प्रयोग समझेंगे। आज की कक्षा में बस इतना ही। धन्यवाद बच्चों।